आमतौर पे देखा गया है कि लोग बालों के झड़ने और सफ़ेद होने से बहुत परेशान रहते हैं। Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके साथ बालों को काला करने व झड़ते हुए बालों को रोकने का एक बिल्कुल ही natural हेयर मास्क शेयर कर रही हूँ। ये न सिर्फ आपके बालों को काला करेगा बल्कि झड़ते हुए बालों को भी रोकेगा।
तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्रेंड्स। यहाँ हमने दो चम्मच methi dana लिया है।
methi दाने में नए बाल उगाने और बालों को झड़ने से रोकने के अद्भुत गुण होते हैं। methi dana आपके बालों को झड़ने और पतला होने से रोकेगा। इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच kalonji. kalonji में भरपूर मात्रा में औषधीय गुण होते हैं। इसका उपयोग दवाई बनाने के लिए भी किया जाता है। kalonji में protein, vitamins, calcium, iron, copper, zinc, phosphorus गुण होते हैं। ये आपके बालों को जड़ों से काला, घना और लंबा बनाएगा। साथ ही साथ जहाँ पे बाल गिर चुके हैं वहाँ पर नए बाल उगाने में ये हेल्प करेगा। तो हमने यहाँ पे दो चम्मच methi dana लिया है और एक चम्मच kalonji. अब इसमें हम ज़रूरत के हिसाब से पानी ऐड कर देंगे, यानी कि हम इसमें इतना ही पानी ऐड करेंगे जिसमें ये हमारा methi dana और kalonji अच्छे से भीग जाए। और फिर क्या करना है, इसको हम रात भर इसी तरह से छोड़ देंगे, यानी कि ये प्रोसेस हमें रात में करके रखना है। तो हमने पूरी रात के लिए इसे पानी में भिगो कर रख दिया है। पूरी रात हमने methi dana और kalonji को भीगा हुआ छोड़ दिया था। आप देख सकते हैं मैं इसे मॉर्निंग में चेक कर रही हूँ और ये देखिए अच्छे से ये फूल गया है। अब हमें करना क्या है, इसको मिक्सर जार में डालकर इसका एक फाइन पेस्ट तैयार कर लेना है। चलिए पहले मैं इसको अच्छे से पीस कर लेके आती हूँ। तो मैंने इसको अच्छे से पीस लिया है और जिस पानी में हमने इसे भिगोया था ना, उस पानी के साथ ही हमने इसको पीसा है। अब इसमें हम क्या ऐड करेंगे, इसमें हम दो चम्मच दही ऐड करेंगे। दही में विटामिन और फैटी एसिड पाए जाते हैं जो आपके बालों के लिए बहुत ही अच्छा काम करते हैं। तो अब इसमें हम आधा नींबू का रस ऐड कर लेंगे। तो हम इसमें आधे नींबू का रस ऐड करने के बाद अब इस सबको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। दही में एंटी फंगल गुण पाए जाते हैं जो बालों से डैंड्रफ को हटाकर सिर को साफ कर देते हैं। दही के यूज़ से बालों का झड़ना रुक जाता है। तो अब हमारा हेयर मास्क बनकर बिल्कुल तैयार है। ये कंडीशनर के रूप में भी बहुत अच्छा है। तो चलिए अब आपको बताते हैं इसे लगाना कैसे है। इसको बालों की जड़ों से अच्छे से लगाना है और पूरे बालों की लेंथ तक लगाना है हमें।
और इस हेयर मास्क को आप कम से कम आधे घंटे तक अपने बालों में लगा रहने दें। उसके बाद आप ठंडे पानी से हेयर वॉश कर लें और आपके बालों में एक बहुत अच्छी चमक आएगी। तो चलिए अब हम आपको बताते हैं कि इसे हफ्ते में कितने बार लगाना है। इसे हफ्ते में आप दो बार लगाएं और सिर्फ आधे घंटे के लिए लगाएं। उसके बाद आप ठंडे पानी से हेयर वॉश कर लें। इससे जितनी भी आपकी हेयर प्रॉब्लम है सारी की सारी सॉल्व हो जाएंगी। फ्रेंड्स, अगर आज की वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।